नमस्कार दोस्तों, GkArjunsir YouTube channel पे आपका एक बार फिर स्वागत है। आज जो वीडियो लाए हैं हम, उस चैप्टर का नाम है भारत में ब्रिटिश राज का आर्थिक प्रभाव। तो भारत में ब्रिटिश राज का आर्थिक प्रभाव क्या था, इसके बारे में आज वीडियो है। तो चलिए शुरू करते हैं वीडियो। वीडियो शुरू करने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अभी तक आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन की घंटी को क्लिक करना ना भूलें, ताकि जब भी मैं अगला वीडियो अपलोड करूं उसका नोटिफिकेशन आपके मोबाइल पर सबसे पहले पहुंचे। तो चलिए शुरू करते हैं वीडियो आज का। देखिए, भारत में जो है ब्रिटिश राज का आर्थिक प्रभाव, यानी भारत में जो है ब्रिटिश राज की स्थापना का मूल उद्देश्य था यहाँ के जितने भी संसाधन है उसका दोहन करके ब्रिटिश सरकार को अधिक से अधिक लाभ पहुंचाना और ताकि जो है ब्रिटिश सरकार का भारतीयों पर जो है दबदबा कायम रहे। ये पॉइंट था इसमें। अब देखिए ब्रिटिश का जो आर्थिक प्रभाव भारत पर कैसे पड़ता है। सबसे पहले इसका जो है बारे में बताए थे दादा भाई नौरोजी ने। इनकी एक पुस्तक थी poverty and un British rule in India, इनकी पुस्तक थी। इसमें इन्होंने बताया धन निष्कासन के सिद्धांत के बारे में दादा भाई नौरोजी ने। तो चलिए देखते हैं इसमें भारत में धन निष्कासन के सिद्धांत सबसे पहले दादा भाई नौरोजी ने दिया है। अब देखिए इसमें जो है आर्थिक प्रभाव तीन प्रकार के उपनिवेश की अवस्था को बताया गया है बारे में। उपनिवेश का पहले तात्पर्य समझिए, उपनिवेश का मतलब क्या होता है। तो उपनिवेश का तात्पर्य होता है कि कोई विदेशी देश जो है किसी अन्य देश पर जो है प्रत्यक्ष रूप से व्यापार करके वहां अधिक से अधिक लाभ कमाती है, उसी को उपनिवेश कहा जाता है। आर्थिक प्रभाव तीन प्रकार के हैं, दो कैटेगरी में, एक है पूंजी के रूप में और दूसरे है भू राजस्व के रूप में। तो पहले देख लीजिए पूंजी में तीन भागों में बांटा गया है। वाणिज्यिक पूंजी यानी व्यापार की पूंजी कहाँ से आई भारत में, तो ये आई थी सत्रह सौ सत्तावन के प्लासी युद्ध के बाद। जब प्लासी का युद्ध हुआ सत्रह सौ सत्तावन में क्लाइव और सिराजुद्दौला के बीच, तभी से जो है वो एक प्रकार से ब्रिटिश जो है यहाँ भारत में नींव डाल चुके थे रहने के उद्देश्य से। तो उसी समय जो वाणिज्यिक पूंजी यानी व्यापार शुरू हो गया था बंगाल में। दूसरे नंबर पर आती है औद्योगिक पूंजी। औद्योगिक पूंजी कब आती है भारत में? जब 1813 में व्यापार का एकाधिकार समाप्त कर दिया गया ईस्ट इंडिया कंपनी का। अब ईस्ट इंडिया कंपनी को हटाकर जो है ब्रिटिश सरकार अपने अधीन में ले लिया पूरे भारत को, वहां पर उद्योग लगाए, उद्योग लगाने से जो उनकी पूंजी इकट्ठा हुई। तो ये थे औद्योगिक पूंजी।
इसके बाद बात करते हैं तीसरे नंबर पर वित्तीय पूंजी की। तो वित्तीय पूंजी में जो है वाणिज्यिक और औद्योगिक दोनों मिलकर जो है बहुत ज़्यादा जो है पूंजी जमा हो गई। जब पूंजी जमा हो गई तो भारत में जो है मजदूरों के जो है संगठन होने का जो है एक मौका मिलने लगा, यानी मजदूर जो है संगठित होने लगे औद्योगिक और वित्तीय पूंजी के खिलाफ। तो ये थे तीन पॉइंट जो है इसमें आर्थिक प्रभाव के पहले कैटेगरी में। अब दूसरे कैटेगरी में देखिए भू राजस्व से आर्थिक प्रभाव क्या पड़ा भारत के ऊपर, भू राजस्व के बारे में। तो भू राजस्व में भी तीन प्रकार के आर्थिक प्रभाव के बारे में बताया गया है। पहला इसमें है अस्थाई बंदोबस्त। अस्थाई बंदोबस्त था, ये कब लाया गया अस्थाई बंदोबस्त? तो ये लाया गया था सत्रह सौ तिरानवे ईस्वी में। किसके द्वारा लाया गया था ये? ये लाए थे लॉर्ड कॉर्नवालिस द्वारा। लॉर्ड कॉर्नवालिस द्वारा। कितने परसेंट क्षेत्र पर भूमि पर लाया गया था? तो 19 परसेंट भूमि पर या क्षेत्र पर ये लागू हुआ था अस्थाई बंदोबस्त। इसी को इस्तमरारी बंदोबस्त या परमानेंट सेटलमेंट भी कहा जाता है इंग्लिश में। अब देखिए ये जो है अस्थाई बंदोबस्त लागू किया गया था 10 वर्ष के लिए लागू किया गया था अस्थाई बंदोबस्त। और क्षेत्र पूछेगा किस क्षेत्र में लागू किया गया था, तो ये था आपका बंगाल, बिहार, उत्तर प्रदेश और उड़ीसा में, चार राज्यों में जो अस्थाई बंदोबस्त लागू किया गया था। ये किसके द्वारा वसूला जाता था? तो ये वसूलते थे जमींदारों द्वारा। जमींदारों द्वारा वसूल किया जाता था इसको। इसमें जो है एक बटा ग्यारह भाग जमींदार अपने पास रखते थे और दस बटा ग्यारह भाग जो है सरकार को देते थे, जितने भी भू राजस्व वसूली थी। और दस साल के लिए अस्थाई कर, कर दी गई थी कि इससे अधिक वसूली नहीं होगी, तो जमींदारों द्वारा वसूल की जाती थी। दूसरा पॉइंट है इसमें रैयतवाड़ी बंदोबस्त। रैयतवाड़ी बंदोबस्त कब लाई गई थी रैयतवाड़ी बंदोबस्त? तो ये लाई गई थी सत्रह सौ बानवे ईस्वी में। किसके द्वारा लाई गई थी? तो इसमें दो लोग थे, टॉमस मुनरो एवं कैप्टन रीड थे, कैप्टन रीड। अब देखिए ये कहाँ पर लाई गई थी, हम पहले देख लीजिए कितने परसेंट क्षेत्रों पर लाई गई थी, तो इक्यावन परसेंट क्षेत्रों पर ये लाई गई थी। उस क्षेत्र का नाम है मद्रास एवं बंबई, मद्रास एवं बंबई में। इसके बाद देखिए किसके द्वारा वसूल किया जाता था, तो ये जो है सीधे किसानों से वसूल किया जाता था, सीधे किसानों से वसूल किया जाता। कितना भाग, एक बटा दो भाग या पचास परसेंट भू राजस्व वसूल किया जाता था, एक बटा दो भाग या पचास परसेंट सीधे किसानों से। अब देखिए तीसरा जो था वो था महालवाड़ी, महालवाड़ी बंदोबस्त किसके द्वारा लाया गया था, कब लाया गया था, तो ये लाया गया था 1819 में। किसके द्वारा, तो ये लाए थे हाल्ट मैकेंजी, हाल्ट मैकेंजी द्वारा। और इसका जो एरिया है कितने परसेंट क्षेत्र पर था ये भूमि पर, तो ये था 30 परसेंट भूमि पर। और इसका एरिया कहाँ पर था, तो ये था पंजाब एवं मध्य प्रदेश में, पंजाब एवं मध्य प्रदेश में। अब देखिए ये जो है कितना कर के रूप में लिया जाता था, तो शुरू में दो बटा तीन भाग था और बाद में जो है ये भी कर एक बटा दो भाग कर दिया गया, एक बटा दो भाग बाद में ये भी कर दिया गया। और किसके द्वारा वसूल किया जाता था, तो ये वसूल किया जाता था गांव के मुखिया द्वारा। यानी महालवाड़ी बंदोबस्त जो है गांव के मुखिया द्वारा वसूल किया जाता था, यानी सभी लोग गांव के जो है मुखिया के अपना जो है टैक्स जमा करते थे, वहां से ब्रिटिश सरकार को जाता था। ये थी महालवाड़ी व्यवस्था। तो इसमें क्वेश्चन खासकर पूछा जाता है एग्जाम्स में कि अस्थायी बंदोबस्त कब लागू किया गया, डेट पूछता है काफ़ी क्वेश्चन। सत्रह सौ तिरानवे में किसके द्वारा, लॉर्ड कॉर्नवालिस के द्वारा, या इसका क्षेत्र कहाँ कहाँ पर यह स्थायी बंदोबस्त लागू हुआ था, तो ये लागू हुआ था बंगाल, बिहार, उत्तर प्रदेश, उड़ीसा में। किसके द्वारा वसूल किया जाता था, जमींदारों द्वारा, जिसमें एक बटा ग्यारह भाग जमींदार अपने पास रखते थे, दस बटा ग्यारह भाग सरकार को देते थे।
इसके बाद दूसरे नंबर पर रैयतवाड़ी बंदोबस्त सत्रह सौ बानवे में Thomas Munro, captain Read, Madras और बम्बई इसका क्षेत्र था। इक्यावन परसेंट भूमि पर यह लिया जाता था और सीधे किसानों से और कर के रूप में एक बटा दो भाग लिया जाता था। तीसरा था इसमें महालवाड़ी बंदोबस्त 1819 में हाल्ट मैकेंजी द्वारा 30 परसेंट भूमि पर यह क्षेत्र था और पंजाब एवं मध्य प्रदेश इसका इलाका था यह क्षेत्र, और इसमें भी शुरू में दो बटा तीन भाग लिया जाता था, लेकिन बाद में एक बटा दो भाग कर के रूप में लिया जाता था और ये गांव के मुखिया द्वारा वसूल किया जाता था। तो इस प्रकार भू राजस्व से और पूंजी से भारत की जो है आर्थिक स्थिति पर प्रभाव पड़ा था। तो ये थे आज के लिए वीडियो। तो उम्मीद करते हैं कि वीडियो आपको पसंद आएगा। पसंद आए इसको लाइक करें, अपने दोस्तों के अधिक से अधिक शेयर करें। तो धन्यवाद दोस्तों। जय हिंद, वंदे मातरम।